हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं जो ना सिर्फ आदर्ष समाज के सपने देखती थी बलकि उसके लिए पहल भी करती थी यह यूं कहें कि अंग्रेजी की कहावत टू वाक वान स्टॉक की वो सटी गुधारन थी मुर्ण चान संट वाल इपक्राइब करें तार्रीणी झाल झाल उस्ट झाल अच्छा लकन, मैं चल्गती हूँ, कल शाफ 11 बजे, अच्छली मुझे किसी भी हाल में ने इस वीक अपना थेसिस सम्मिट करना है, जी मैं, मैं साड़े दस बजे ही खोल दोंगा, ओकी लकन, गुड़नाइट, गुड़नेट, मैं, मैं, महा एक के अच्छली मुझे को अचल अठराइब उत्विम इस बजे ही का और हम शूल में जानते हुगे तो कौन है, ठीक है ना, वकर हिम्मत आजाए ना, तो सामने भी आजाना, फिर बात करेंगे. संचना, क्या हुआ, तो यहां क्यू खड़ी है? ताई, ताई में जहां अपनी स्कूटी खड़ी करती हुँ ना, वहां अचानक से ट्यूब लाइट फूट गई. फ्यूज हो गया होगा, तो डर मत तो यहां पे खड़ी हु तुझा. घ्यूद़ि कि कि VRI को यह तोड़ यह तोड़ यह तोड़ यह वहाना तोड़ जूजा है । Sanjana, कहा हूं तू? मैं पुलिश्यों की पहुच की ओ धी में नहीं आरी नहीं आरी मतलब? टी में नहीं आरी और होने मज़ा मना किया है लेकिन मैं यह क्या बोल रहे आप मेड़म, जिस लड़की के साथ छेड़का नहीं हुई है, वो बयान देने को तायार नहीं, और जहाँ पे छेड़का नहीं हुई है, वाँ का कोई CCDV फुटेज भी नहीं, अब आप ही बताइए, मैं क्या केस लिखू और क्या कारवाई करूँ? सर, अब सुओ मोटू, यानि अपनी पहल पर तो केमपस में लड़कियों के सुरक्षा के लिए केस रजिस्टर कर सकते हैं, ना? देखें मड़म, मैं अपनी तरब से पूरी कोशिश करूँगा, लेकिन केस बहुत वीक है, उजे नहीं लगता कुछ होगा. कि विखेंचे, नहीं बारे, कि बारे मुझे! अभाये विखेंचे, नहीं चुड़ेशन से नहीं! टाइ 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 गेट खोलो अलज बंदे, अलज में स्ट्राइक है क्यों? क्योंकि स्टुडेंट उन्यान को बदनाम किया चाहरा है और इसका कारण है तू तूम्हें अपना टाइम वेस्ट करना तो करो मुझे अपने थेसिस पूरी गन्या गेट खोलो काई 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 तुछे पता है मेरी कम्प्लेंड की वज़ेसे ने इस सब ड्रामा हो रहा है तूम्हें अपने रहने का बंदबस कही और कर ले हम और जान का खत्रा मोन नहीं ले सकते आज आई बाबा होते तो मेरे साथ खड़े होगा और एक तू है अपना ना होके भी तूने मेरी इतनी मदद थी मुझे अपने घर में रहने की जगा दी ताई इसमें कौनसे बड़ी बात है आप भी तो इतनी बार मेरी फीस बढ़ती हो ना मैं आपको और रहने के लिए छद में दे सकता मैं भी चलती मुझे लैब में काम है ठीक है हाँ ताई मैं के वरत्वा सेषब इतनी में काम है लिए मैं के लिए रहने मैं झाल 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 जाल झाल हलो, मनाली बेटा कहा है तू? देख बेटा गुस्से में, मैंने तुझे बहुत कुछ बोल दिया लेकिन गहराचा बेटा, गहराचा मैनम मैं घ्रिट अंस्टेबल चमान बात कर रहा हूं यह मोबाला मैं गाडी में मिला है गाड़ी जंगल के बस कड़ी है तालने लोगे बैए सरे विक्टीम के चाचा चाची है हमारी PCA टीम ने उस गाड़ी के बारे में बताया था हमारी एक फॉरेंसिक टीम उस गाड़ी के जांच भी कर रही है सिर्ली मैं ऐसा तो नहीं कातिल ने हमें गुम रहा करने के लिए विक्टीम की गाड़ी शहर स बाहर दूर पार्क की और विक्टीम का बोबाई लेकर गया लेकिन सर वो बाहर प्यून और लेब असिस्टेंट तो कह रहे थे तुम कौन हो? सर मैं लाब अटेंड रिनू लखन खांडे कर सर पेट्रोन टीम को मैंनाली का फोन मिला था इसमें इसके बारा मिस कॉल था ऐसी क्या बात थी कि तुने बारा बार मैंनाली को फोन किया मैंनाली मैडम बिना बताय चली गई थी उनसे उचना था कि वो सेटरड़े संड़े लाब में आने वाली है या नहीं तुम लोगों उसको वापिस आते हो देखा था कॉलेज में मेरी तभिद खराब हो गएती साब मैं थोड़ा सो गया था साब सर मैं तो पांच मीट बार के निकल गया था मता नहीं मेरे जाने के बाद शायद वो वापस आई सर कॉलेज का सर्विलेंस और डेटा सेंटर भी बंद है और सीसी टीव केमरा भी तूटे हुए नहीं तो सबकु साफसा पता चल जाता काखा काखी मानाली को क्या हुआ मानाली नहीं रही मेटा क्या हुआ? कैसे हुआ? कुछ? कुछ? मैं मानाली नहीं का मुझ बोला भाई और सब्सक्राइब मैं विकास मेरी मलार के साथ एंगेजमेंट होने वाली थी शेर के मानाली का कॉलेज से पाच बजे निकला पर फिर से कॉलेज जाना और उसका रेप और मुरडर होना यह मिस्ट्री समझ में आ रहे है यह जो कुछ भी हुआ है वो कॉलेज के लाबरोटरी में हुआ है यह करने वाला कॉलेज का ही कोई बंद है यह काम को रुशर के आज दिन भर मनाली को मिलने कौन को नाय था पता को और मनाली की बोड़े आटपसी के लिए भेज़ दो साफ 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 कॉलेज के हरता थी ना तो बहुत सारे लोग अंदर नहीं आये थे हाँ साफ दस बज़े ना कॉलेज एड्मिनिस्टेशन के लिटिंग थे पिर बांद में ओम भावाय थे यह ओम कॉन है मनाली की जो बेस्ट्रेंड है ना संजना उसका भाई है सुझे विकास ओम यह तीनों कितने बज़ निखले यह तो मैंने नहीं देखा साब वह तो हर्टाल वाली बच्ची चले गए थे मैं आपको एड्मिंग का नंबर देता हूँ उनके आज सबका नंबर होता हूँ जैन सर मनाली केस में कुछ अपडेट मिला? सर फिलाल तो कुछ खास नहीं है कॉलेज में स्टाइक चल रही है ज्यादातर लोग आनी रहे सर मनाली के कॉलेज आने के बाद जितने भी लोग कॉलेज आये थे मैंने सभी को अइडेंटिफाइ कर लिया और पूस्ताज के लिए यहाँ पुलीस स्टाइशन बुला है प्रोफेसर और स्टाफ के बुला ठीक है सर कार और मोबल में कुछ मिला? सर अभी तक तो कुछ सबस्पीजस नहीं मिला है मैंने कॉल रिकॉर्ड और लोकेशन रिकॉर्ड के लिए बोल दिया है लखन खंडेकर तुम मनाली के बायो टेकनलोजी लैबरोटर के अटेंडेंट हो उसके साथ बहुत क्लोसली काम करते थे जी सर मनाली मैडम बहुत ही अच्छी थी किसी से कोई मतलब नहीं था दिन भर चुपचाप अपना काम करती थी मनाली मैम हा लकन चाय अरे इसकी क्या ज़रोती मैडम जी कॉलेज में आर्ट रिसर्च करने वाले मनाली को लेब में मिलने कोन कोना आया था बस ओम चवहन आया था आरे सोम चवहन के बारे में परता किया है सरे संजनाचौवहान का भाई है जिस वे इसके साथ पहली बार कॉलिज में हम्ला हुआ था मनाली ने लच्मीनगर पुलिस चेशन में उसकी की कंप्लेंट भी की थी लेकिन एंड टाइम पे संजना ने पुलिस से मिलने मना कर दिया फिर स्टुडेंट यूनियन के लड़कों ने CCTV और डेटाबेस तूर दिया इस कारण पुलिस के पास कोई सबूत नहीं था कि इसको महीं बंद करना पड़ा हाँ सर मैं दस्थारी को मनाली से मिलने लैब में गया था मनाली तुम्हें पुलिस में जाने की क्या जुरत थी हाँ यह देखो संजना का धाम छप गया पेपर में सारे विश्टोरा के फोन आ रहे है वो घर से बाहर नहीं निकल पा रही है अरे कॉलेज नहीं जा पा रही है तुम्हें जो करना था वो तुम करती मेरी बहन को पुलिस के लफ़ने में क्यू डाला कि संजना का सोशन होगा है उसे आवाज उठानी चाहिए वो आवाज उठाएगी तभी तो दूसी लड़के आवाज उठाएगी ना और तब लड़को को सीख मिलेगी तुम बचाने तुम कैसे भाई हो अपनी बहन की ताकत बनने की बज़ए तुम उसे कमजोर कर रहे हैं देखो मना ली मैं एक लड़का हूँ और मैं जानता हूँ दुनिया में लड़के कैसे होते हैं आगे से मेरी बहन से तूर रहना उसके बाद मैं कॉलेज से तुरन निकल गया उसके ब सब क्रांती कारी गुस्से वाली समझते थे लेकिन वो ऐसे बिलकुल नहीं थी वो बाहर से सिर्फ स्ट्रॉंग होने की एक्टिं करती थी अंदर से वो बहुत इमोशनल थे यह चैरिटी कॉलेज नहीं है तीन सेमिस्टर में तुमारी फीज मा की जा चुकी है अब ऐसा नह मुश्किल से इवनिंग में फूड होम डिलेवरी करके घर का रेंड बढ़ता हूँ अपकी फीज के पैसे कहा से लाओंगा सर सर कितनी फीज है सकी तेंशन मतला मैं तुमारी फीज दे दू कि और उस दिन से मैंने उन्हें ताई मान लिया और उन्हें मुझे भाई कॉलेज तु दिखा ताई की गाड़ी ने दिखी मैं समझ गया शायद से विकास के साथ गई होगी तुम्ही क्या लगता किसने किया हो गई सर स्टुडेंट यूनियन लीडर अनिकेट सालूम के सर सन्जना के केस में मैंनली ने इस्टुडेंट यूनियन पर शक जताया था उसने अनिकेट का नाम भी लिया था सर ये वीडियो देखिया यह ताई मुझे बिचा था अनिकेट के यूनियन के लड़के ढमकी देने कि लिए मनली ताई के गः भी गए थे मुझे मानना चाहते हो ना, बारो सरी, ये मूट हके हुए लड़की युनियन की ही है और अनिकेच सालूं के उनका लीडर सर, जब चेहरे ही नहीं दिख रहे हैं तो कैसे कह सकते हैं कि ये लड़के हमारे युनियन के है ये कहीं थाहँ नहीं कि संजला के साथ जो कुछ भी हुआ है वो सब लोग हमारे युनियन के छोग थे लेकि मनाली ने तुमारे आधा को खिला अफशक क्यों यद्हाई था क्योंकि सर, जहां ये संजला के साथ इसाथ हुआ वो युनियन आफिस के पास है कोई कुछ भी करता है लेकिन नाम हमेशा Union Office का ही खराब होता है सर देखिए मनाली के साथ जो कुछ भी हुआ इस बात की हमें भी तकलीफ है लेकिन सर मनाली ने बिना वज़े Union का नाम उचाला था और तुम्हारा मेली को हर्ट हो गया तुम्हें डर लगने लगा तुम्हारा पोलिटिकल करियर बरबाद हो जाएगा इसलिए तुम्हें मनाली के साथ रेप किया और उसका मोरेडर किया ऐसा कुछ भी नहीं है सर मनाली एक बॉनाफ़ारी स्टूडेंट थी और हम स्टूडेंट्स के लिए लड़ते हैं और सर अब मुझे ग्रिल करने के बजाए उस चेयर्मेन के ना तू पंकर्ज लोनकर को क्यों नहीं पकड़ते हैं वो तो चलते फिरते मनाली को छेड़ता था सर, मनाली ने अपने एड़्मिन ओफिसर श्रिजस लवेकर उनके पास कंप्लेंड भी की थी फिर भी कुछ नहीं हुआ सर, मुझे पंकर्च लोनकर के खिला इन टीजिंगे कंप्लेंड करनी है अरे वो चेयर्मेन का नातू है वो ऐसा नहीं कर सकता कॉलेज की बद्दामी ना हूँ, इसलिए में पुलिस कंप्लेंड नहीं करें आप उसकी अभी कंप्लेंड लिखियो और उसे आज ही सस्पेंड कीजे सर, मैं चेयर्मेन साब कानातू हूँ, इससी कॉलेज में पढ़ता हूँ सर, शायद तभी लोग मुझे टार्गेट करते रहते हैं, तो सर, वो अनिकेद है उस अनिकेद को मैंने लास्टो लास्टेर एलेक्शन में हराया था सर, तभी से ये मेरे साथ सिफ जगड़ा ही करता रहता है सर, ये रही तुमारे खिलाफ कंप्लेंट की कॉपी जो तुमारे खिलाफ मनाली ने की था सर, अगर ऐसा है तो एड्मिनिस्ट्रिशनल कमेटी ने इस पर जो रिपलाइ किया था उसकी कॉपी भी आपके पास होगी ना सर, सर, अगर नहीं है तो मैं दे सकता हूं सर, आपको ये देखी सर, सर, इसमें साफ साफ शब्दों में लिखा है कि मनाली ने मुझ पर जो भी इल्जाम लगाए थे, वो सारे के सारे बोगस थे हरुद का मोटिफ, पॉलिटिकल दुपहर दो बज़े काहां थी, सर, दुपहर दो बज़े तो मैं प्रोफेसर रूपल के घर पे था, प्रोषट का काम करा था मैं, सर, पंकच दुपहर के दो सिले के रात के आड़ बजे तक मेरे साथ ही था, लेकिन दुपहर को जब एक ब सर, हमारी एंगेजमेंट होने वाली थी, और उसी की अरेंजमेंट्स को लेकर हमारे बीच में जगडा हुआ था, मैं उसे मना भी राता पर वो मुझ पर बहुत ही गुस्सा थी, पर ये सब चकर में मेरा फोन भी तूड़िया, कितने बज़े मिले थी तुम उसको? करीब ए ए और भाई है ना, सुझे महल है, वो फ्रॉड लगता है। जब मनाली के काकाका काके के घर कुछ गुंड़ों ने अटाइक किया था, उसके बाद डर के खारन काका काकी ने मनाली को गर से भार ही निकाल दिया। बस उसके बाद मनाली ये सुझे के घर जाका रहनी लगी थ इसलब सरिय सुजे सिर्फ भाई बनकर ये मनाली का फाइदा उटा था था येस, मैं चीता, कवाण चल लब मेरी जो दिदी, मैंने हाथ पकड़ के करो, मैं लख्यू आपके लिए छी फूख? हाँ येस, मैंने बुला तरह मैं आपके लिए लख्यू मैंने कितने बार मनाली को इस बारे में टोका भी लेकिन मनाली, उल्टा मुझ पर ही गुस्सा होती थी अरी, हाँ सर, मैं आपको इस बात तो कुछ नहीं भूल गया सर, मनाली हमेशा आपने पास एक टैब रखती थी क्या, आपको वो टैब मिला? उसमें सीम ता? मनाली के साथ इतना गुछ? ज्यादा जासी की रानी बन रही थी, उसके साथ तो ऐसा होना ही था आपको मज़े बताना चाहता है आपको आपने मनाली दी को तो ए! यह क्या बात कर रही है? तुझा अंदर मैंट नहीं दो, ले जाओंगी मैंदर आपको मेरी बास तुना चल था जना चल था आपको मेरी बास तुना भाव सर, पंकज लोनकर को छोड़कर सभी हमारे सस्पेक्ट है मनाली का रेप और मडर कॉलेज में हुआ और उस वक्त यह पांचो, ओम, सुजय, अनिकेत, विकास और लखन कॉलेज में था लेकिन लखन के पास कोई मोटव नहीं है एक सवल अभी भी है, अगर मनाली निकली तो फिर से कॉलेज कब गई और अकेली गई और किसी के साथ गई सुचने वाली बात है, सर एक काम करो, सभी के यहां तक के मनाले के काका काको के के काल डीटेल्स और मोबाइल लोकेशन निकलवाँ और इतने भी मेल सस्पेट्स है उनके सिमेन टेस्ट और डीने प्रोफाइलिंग करवाँ ठीके सर इच यालू कास होता है अरे चिंटू जार एदर आता हूँ, यह स्टार्ट क्यों नहीं हो रहाँ यह वाँ, यह स्टार्ट नहीं हो रहा अचा यह तक यह दुबाना है नहीं यह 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 रिख दुबादुबा चालो गया सर, सर मनाली का टाप अभी अभी यह ओन होता लिकेन फिर थोड़ी देर में बंद हो गया लोकेशन पता चला नहीं सर, उसके पहली ही बंद हो गया बी अलग्ट फिर से अगर टाप अन हो तो उसका एक्सेक्ट लोकेशन एडिन्टिफाइ करो और सर्च ऑपरेशन शुरू कर दे सर वो सकता यह टाप ही हमें मनाली के कातिल तक पहुशन में मदद करें यह सर पुलिस ने मनाली के गुम हुए टैप को सविलिंस पर रखा लेकिन वो तुबारा ओन ही नहीं हुआ चुकि लखन के पास कोई मोटिव नहीं था इसने शक किसुई मनाली के मूभुले भाई सुजे, स्टूडेंट यूनियन लीडर अनिकेत और मनाली के होने वाले मंगेतर विकास की तरफ खूमने लगी पुलिस ने इन सवी के घरों में मनाली का आईपैड ढूनने की कोशिश की सर, यह लब तोप मिलाएं और इसी क्रम में पुलिस को सुजे के लैपटॉप में हिडन कैमरा से लिए गए मनाली के कुछ विडियोज मिले पुलिस ने सुजे को अरेस्ट कर लिया सक्ती से उससे पूछताज भी की लेकिन फिर भी सुजे ने मनाली के रेप और मर्डर में अपना हाथ होने से साफ इंकार कर दिया सर, मनाली की पीम रिपोर्ट एक विक्टिम के अंडर कार्मेंट पे और दूसरा उसके प्राइवेट पार्ट पे उसके प्राइवेट पार्ट से कॉंडर में यूज होने वाले रूब्रिकन की ट्रेसे भी मिले यह मतलब सर, हो सकता है कि यह ग्यांग रेप का मामला हो डॉक्टर ने साफ लिखा है, उसके बॉड़ी पे मल्टिपल इंजूरी मार्क्स थी मतलब विक्टिम ने खुद को बचाने के बहुत कोशिश की और सर, उसके हाथ-पाउं को काफी देर तक बांध के रखा गया था उसके बॉड़ी पे साथ बड़े कट से इसका मतलब वो काटने में बहुत टाइम गया होगा यह पढ़के तो मेरा खूल रहा है, शिरके सर, जिसने भी एकाम किया है, उसने पेपर कटर का यूज़ किया उसे काफी टाइम और काफी स्ट्रगल लगा होगा फिर भी उसने गिवप ने किया और उसके मौत ब्लड लॉस के वज़े से हो गए और मौत तीन से पाच के बीच में हो गई शिरके, इसका मतलब वो कालेज से बाहर गई है नहीं उसकी गाड़ी को और लेके गया लेकिन सर जहां मानाली की गाड़ी मिली थी उसेरिया में कहीं कोई CCTV कैमरा नहीं था मानाली ने अपनी गाड़ी पार्ट की है, नहीं की है, यह ही चेक करने के लिए हमने उसेरिया की चानबिन की थी इतनी दुश्मानी, इतनी नफरत, उस समिझ में नहारा शिर गी है और लाब असिस्टें लखन के अलावा सिर्फ रगिलर लाब यूस करने वाल स्टूड़न के ही फिंगर प्रिंस हैं कातिन और रेपिस्ट एक या दो या दो से ज्यादा है बहुत चालाक एकि नहीं हम ढून निकालेंगे, तिर्फ उनकी एक गलती हमें मिलनी चाहिए कराइम सीन पे जो हैर मिला था वो प्यूविक हैर है सर उसका डियने हमारे जितने भी सस्पेक्टे किसी से मैच नहीं करता है और सीमें सैंपल सर सीमें रिपोर्ट के हिसाब से लड़की के अंडर गार्मेंट पर जो सीमें मिला था वो उसके होने वाले मंगेतर विकास का था उसके प्राइबेट पर जो सीमें मिला है वो किसी भी सस्पेक्ट से मैच नहीं करना है जैने उस दिन लेब में ओम, सुझे, अनिकेद और विकास इसके अलावा कोई और भी था झाला हो सकता है कि विकास के साथ ही हो तो विकास ही बताएगा विकास पारेस करो और वो सुझे, उस पो फिर से तोड़ू इसको फिर से तोड़ू इके साफ ृट इधर आख तेरे सिमेन मनाली के बॉड़ी से मिले सिमेन से मैच नहीं हुए लेकि जरूर दुने कुछ कांड किया सच सच बता दुने कुछ प्रोटेक्शन यूज करके रेप किया न उसका मैंने सच में कुछ नहीं हिया सर इतना कमी नहीं है रे जान के वा मानती थी भाई समझ ग पैसे की मददिती खाऊ सिल ऱोर दिखाए नीबयो निकालता था चुक की नगीिति्य किसे विकास के साथ मिले तुने उसका रेप किया ने उसका मरडर किया ना सच सच बता, और कोर को दा तेरे साथ नहीं सर, विकाज ने क्या कि हम उसे कुछ नहीं परा, सर सर मेना दिबाग फेर गया था, इसलिए मना वीडियो बना सर, विकाज को लेके आई यह सच ने बोलता, तक तक तोड़ो इसो कड़े सर, मनाली की मोबाइल का मैसेज सर्विच, जो पासपर्ट प्रड़ेक्टेट था, वो अपन हो गया उसमें हमें एक मैसेज मिला, जो मनाली ने विकास को भीजा था, दस तारीक के सुभह बारा बज़े समझ में ने आता, तेरे यसा कमीना इंसान धर्तिबे बोज़ बनके क्यो जी रहा है कमी ने, मनाली के साथ तेरी सगय होने वाली थी, शादी होने वाली थी, फिर भी तुने उसका रेप किया और खुणूरता से उसका मर्डर कर दिया बता तरे साथ कौन-कौन था? ओम, सुजय, हनीकेद, कौन था? सरी, आप क्या कह रहे है? लिगा है, पड़, पड़, यह पड़? क्या लिगा है? उन्हे प्यार के नाम पे जो जबरदस्ति की है, उसे रेप कहते हैं सर, सरो मनाली ने मेरे पैशन को właściओ मेरे स्क्स करना ना जाता था मैं सिर्फ उसके साथ सेक्स करना जाता था सब पिर मुझे रियालाइज हुआ कि मनाली को कुछ जादा ही बूरा लगग bisher इसने उसे मिलने में अवरिसे कॉलेज गया तेखो मनाली मेरे से प्रिसे गल्ती होगे, मैं मेरे बाता हूँ ताच में! लेकिन वहाँ बात और बिगड़ गई फिर तुन्हें दोबारा तेरी मर्दान की दिखाई और दोबारा रेप किया जब उसने पॉलिस में जाने की अर सगाई तोडने की धंकी दी, तेरा इगो हर्ड हो गया और तुन्हें उसको पूरता से मार दिया सर मैंने ऐसा कुछ नहीं किया जब तक इन्विस्टिकेशन पूरा नहीं होता तो यहीं रहेगा चलने लिंजा लग, लेगजा लेगजा इनको किर के? मनाले के लाब में एक मेने से कौन कोन आ रहा था चेक करो हस्तेन, रूम, आफिस, सब चेक करो और उनका मनाले के साथ कुछ कनेक्शन का हो भी देखो मुझे यकीन है शिर के कल्पिट हमारे नजरों के सामने ही है लेकिन अपनी चाला की से बच रहा है अंकल, यह बंद हो गया, इसको चालू करके दो न बेटा, यह किसका है? मेरे बेटा, यह ना खराब हो आए इसे बनाना होगा, मैं इसे यही पर रखता हूँ, तुम कल आके लेके जाना मैं बच्छा दिखता हूँ, मजार हूने मुझे यह ना वापस दो एक, एक मिनिट, एक मिनिट, मेरे बसना, यह दूसरा ओला टैप है, यह आप लो, इसके ओपर गेम खेलो, और इसके मैं पैसे भी नुलूगा, जब तुम कल आओगे ना, तब यह मुझे देना, और यह लेके जाना, ठीक है? अब जाओ अब करता हैं? इसके पहला, इसके पहला, आपके लिए, शिर्के, मुझे रिपोर्ट्स जाएए यह रिखा अभा नहीं निकल बारी थी क्योंकि ओम भाया मुझे कहीं नहीं जाने दे रहे ते रहे तुम शांत हो जा अब बताव बात क्या है? से अब मनालीता ही मुझे अपनी खेदीती पढ़ने के लिए और मुझे उसमें से यह मिला अल्डिबेस्ट है अल्डिबह पिधियो कारें है registrar कुषय करें जिआप नहीं वीं दे महें विला यहित् affected लखन खंडेकर! यह क्या है रे? क्या है? माना विच्छर तू क्या है? क्या है? क्या है यह? अल्दी बेस, यह हार्त, बीच में क्या है लिखा है तुन्हे? LK, लखन खंडेकर. क्या है यह बता? देख तेरे लफ्टॉप मिला है उसमें फोटोग्राफ भी मिले, तेरे और मनाली मैडम के, फिल्मी पोज में, मार्फ के है ना तुने, अब सच-सच बता, तुने उसका रेप क्यों किया, उसका मर्डर कैसे किया, और तेरे साथ कौन-कौन था? सर, मैंने कुछ ने किया, सर. अ, ये ड्राइंग मेरा है, बनाली मैं इतनी अच्छी थी, कि मुझे उनसे प्यार हो गया था, सर. लखन, तुमने लंच किया? नहीं, मार्फ. ठीक है, आज मेरे साथ लंच करो, और कल से मैं काकु को बोल दूँगी, कि तुम्हारे लिए भी लंच भेज़ते. नहीं, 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 आज हम शेयर कर लेते हैं, आज के टाइम में आप देसे इतने अच्छे लोग कैसे हो सकते हैं, मैडम में. अब मैं इतना छोटा एंप्लॉई हूँ, सर, कि उनसे खुल के आई लव यू भी नहीं बूल सकता था. इसलिए छुप-छुप के कभी-कभी उनको नोड्स बेजा करता था, जिसकी ख़बर उनको एक दिन चल गई थी, सर. लाखन, ये तुमने रखा था, ना? अरे, डरो मत, मैं किसी से तुमारी शिकायत नहीं पर लगी. शॉरी मैम. अरे, इस ओके, किसी को किसी के लिए भी फिलिंग्स आ सकती हैं, लेकिन बात करने से चीज़े क्लेर हो जाती हैं. जी मैम. और आगे से ऐसा कुछ मत करना. और ये मैसेज में एक स्वीट मेमरी समझ के अपने पास रख लेती हूँ. देख, लखन. तेरी कहानी इतनी ने, तेरी कहानी और कुछ है. सच सच बता, ने तो आंतमय कर दूँगा. तेरा स्पर्म रिपोर्ट और डियनी रिपोर्ट आ जाएगा. उसके पहले तू बता, और तो बाद में कुछ पता चला, तेरे बहुत हाल हो जाएगे. नहीं बताएगा? शिर के? नहीं, सर, बता, बताता हूँ, सर. मैंने मर्डर नहीं किया, सर. हाँ, लेकिन उस दिन क्या हुआ था, सब बताता हूँ. सर, मैं दूसरे लैब की आईटानरी लिस्ट बना रहा था, जिसमें मुझे फॉस्फरस की जरूरत थी, जो मनाली मैम के लैब में स्टोर था, इसके लिए मैं उनकी लैब की तरफ गया था. मुझे लगा शायद मुझे कोई देख लेगा. किसी लिए लैब को ताला मारे बगरे वहाँ से मैं अपने लैब में चलाए हुआ है, मुझे कुछ समझ में ने आ रहा था, सर मैं क्या करो, मैं बैठा रोता रहा, सोचता रहा, और अच्छानक पाच बजे मुझे पनाली मैम के गाड़ी का हॉन्स नहीं दिया, वो गाड़ लेकर जा रही थी, मुझे लगा कहीं वो मेरी किसी से शिकायत ना करते, इसके लिए मैं उनको फोन करता रहा, मैंने उसके बाद उनको कई दफा फोन किया, लेकिन उनने मेरा फोन नहीं उठा है, सर, मेरा तो ये चिंता हो रही है, कि अगर ये तेरी कहानी जूप निकली, तो तेरे क्या हाल हो गए? आईश अपट सर, मैं सज बोल रहा हूं सर, तुम्हे लग रहा हैं सज बोल रहा हैं? असा भूल आँ? पुलिस ने लखन को हर तरह से तोड़ने की कोशिश की, लेकिन उसने मनाली के मडर में अपना हाथ होने से साफ इंकार किया, ऐसे में पुलिस पर कातल को पखड़ने के लिए प्रेशर बढ़ने लगा, लेकिन पुलिस को कोई उपाय नहीं सूज रहा था, अरे सेड, मोबा मुझे मेरा टैप वाफस दो, वाइसे ने माने का रुक तरको निगाल दो निकलो आशे, निकलो बोला न, नहीं है, चल निकलो आशे, और वापस दिखना, तो हाथ पाओ तो तोड़ दोगा, निकलो, निकलो इंबच्चे कह तुमने टैप लिया है? हाँ, वो टैप दिया था बनाने के लिए, वो आया ने न, इसलिए दिया ने, आभी देता हूं मैं जोड़ बल रहा है सरी है योलो बेटा, इसे नमेना बना दिया है, पॉन कर देना इसे साब एक बात बूलू क्या, ये टैप ना इसका नहीं हो सकता, बहुत महेंगा ही है बेटा, इतना महेंगा टैप आपके आईबावन ही दिया है ये लो तुमारे लिए, अरे लो, लो अब मैं तो ये टैप किस ने दिया तुमको रात को एक उंकल आए, गाड़ी खड़ी की, ये फैका और गाड़ी भी रखके चले गए ये थे? नहीं ये? नहीं ये? हाँ ये ही थे हाँ? आने चले कुछ बात करने है ये? ये? ये अब अन चलेज गया ये नहीं था जुट गोल के कुछ फाइदा नहीं है, तेरे घर में भी लैप की चावी मिली है, और एक छोटी लड़की ने देखा है तेरे को मनाली की कार पार्क करती हुए, उसमें से टैप फेकाता ना तुने? अब ही तेरे पास छुपाने के लिए कुछ भी नहीं है, तुने जो स्केचेस मेल किये थे ना मनाली को, वो है हमारे पास, और वो स्केचेस के उपर जो कट्स है ना, सेम कट्स मनाली के बॉड़ी के उपर भी थे, मैच होते हैं हो, हाँ सर, सर मैंने मनाली के रेफ किया, उसका मुदर भी किया, सर मैं इस सब नहीं करता, अगर वो मेरा प्यार एक्सेप्ट करती सर, नातक मत कर, समझा ना, तुने लड़कों से प्यार का नातख करता अम्प़वानिक है, वो आनिकेतने बता है, और संजना किया थे किस तु तो भाग गया था ना तो? हाँ सर, मैं मनाथी को अपने प्यार में फसाना चाहता था सर लेकिन लेकिन वो मेरे जाल में नहीं पसी इसलिए सर मैंने मैंने उसके महडर के स्केच बनाए और और उसके रास्ते में रख दिये सर ऐसा गिफ्ट मुझे लगा वो डर चाहेघी लेकि वो नहीं डरी तो मैंने वह सारे स्केचिस उसे एमेल कर दे सर और उसने क्या गल्भी की इसकेचिस डाउनलोड कि है लिकिन इसी को बताया सर वो सारे सकेचिस इमेल करने के बावजुर उमेले पास नहीं आई, सर तुमारते दोकत सादक लना सब, उचे पता था, कि कॉलेज के सारे CCTV कैमरास बंद हैं. अरे, इस कॉलेज की सारी लड़कियां यादा कि फीमेल प्रफेसर्स भी मेरे साथ सोने के लिए देश्परेट रहती हैं, उझे मना करने बाली तू है कॉन? तुमें ना का मतलब समझ नहीं आता है क्या? तुमें नाना ने तुझे यह संसकाड दी है क्या? उप माब भी अशी जबड़स्ति करता है? ये, तुब ऐसा ही नहीं गया, उन्हें मनाले के गाड़ी की चावी ली, नीचे गया, गाड़ी स्टार्ट की, बहुत बार हान बजाया, ताकि लोगों को लगे मनाली गाड़ी लेकर निकल चुकी है, या सर, उसके बाद वो लखन मुझे मनाली समझ कर कॉल करा था सर, उसने म बहुत कॉल की है, लेकर मैंने उसके कॉल ने उठे, क्योंकि मुझे पदा था, कि वो, वो मुझे चितने कॉल करेगा, वो खुद उतना हाई उसके जाल में फस्ता जाएगा, तेरा दिमाग बहुत तेज है, लेकिन तेरे सामने जीवन जीस ठाली में सजा के आया था उसकी तो कदर ने कर पाया, अब जील में सड़, और तेरे नाना का नाम रोशन का है, उसके, पंकज लोनकर का अंकार ही था, जिसकी आड़ में उसने जुर्म का एक ऐसा ताना बाना बुना, जिससे मनाली भिलारे जैसी प्रतिभावान लड़की ने ना सिर्फ अपना जीवन खो अब मैं अनूप सोनी आपसे बिदा लेता हूँ, फिर मुलाकात होगी Crime Patrol सतर्क के Black Headlines अध्याय में एक और नए केस के साथ, और याद रखें, क्राइम और आपके बीच में सिर्फ इतना फर्क है कि आप कितने सतर्क हैं, सतर्क रहें, सुरक्षित रहें, जैहन! झाल